कि अलकनन्दा का बढ़ा पानी बद्रिनाथ के लिए खत्रे के निशानी रूवर फ्रंड का काम बंध क्या होने वारा है अंत क्या ये पहाड पर किसी अनुहोनी की निशानी है क्या ये बड़े विनाश के निशानी है क्योंकि अलकनंदा को इतने एक रोज में इस से पहले कभी नहीं देखा जितनी इस वक्त दिखाई दे रही है क्योंकि जोशी मट में अलकनंदा नदी का जलस्तर ना सिर बढ़ गया है बलकि अपनी रफ्तार से लोगों के दिल में दैशत बढ़ा रहा है अलकनंदा में बढ़ते जलस्तर को देख बदरी नाध धाम पर संकट मनराने लगा है जिससे देखते हुए बदरी नाध धाम में मास्टर प्लान के तहट चल रहे रीवर फ्रंड का काम बंद कर दिया गया है बताया जा रहा है कि भीक्षन गर्मी से हिमाले में गलेशियर पिखल रहा है जिससे अलकनंदा नदी का जलस्तर तेजी से बढ़ने लगा है जो बढ़ते बढ़ते ब्रम कपाल के पास पहुच चुका है और अब नदी के कटान का खत्रा भी बढ़ने लगा है दरसल जब भी उतराखन में नदीयों का जलस्तर बढ़ता है कि दारनाद की आपदा जीहन में आने लगती है लेकिन इस बार चर्चा बदरी नाद धाम को लेकर है क्योंकि अगर अलकनंदा बेलगाम होती है तो इसका सबसे ज़्यादा नुकसान बदरी नाद धाम को होगा बड़ी बात यह है कि इस वक्त चार धाम यातरा चल रही है और सरगधालू का जमावडा लगा हुआ है